Hello friends, welcome to study news. Recently NASA ने घोषणा की है कि वह अपने Artemis लूनर exploration programme के तहत या Artemis लूनर exploration programme के माध्यम से 2024 तक चंद्रमा पर पहली महिला और अगले पुरुष को भेजना चाहता है। आखिरी बार नासा ने सन 1972 में Apollo moon mission के माध्यम से इंसानों को चंद्रमा पर भेजा था। और आर्टेमिस कार्यक्रम के साथ ही नासा नई प्रौद्योगिकी क्षमताओं और व्यापार दृष्टिकोण का प्रदर्शन करना चाहती है, जो भविष्य में मंगल ग्रह पर खोज के लिए ज़रूरी होगा। तो इस Artemis लूनर exploration programme को तीन भागों में विभाजित किया गया है, जानेंगे इसके बारे में। सो लेट्स स्टार्ट. तो तीन भागों में पहला लगभग अगले साल आर्टेमिस फर्स्ट को लॉन्च किया जाएगा। इसके तहत Orion अंतरिक्ष यान का परीक्षण करने के लिए एक गैर चालक दल वाली उड़ान शामिल होगी। गैर चालक दल का मतलब होता है कि इस spacecraft में कोई भी इंसान शामिल नहीं होगा, ये ऑटोमेटेड होगा। फिर इस मिशन के सेकेंड पार्ट में आर्टेमिस सेकेंड को 2023 तक लॉन्च करने का लक्ष्य रखा गया है। और फिर थर्ड स्टेप जो कि सबसे इम्पोर्टेंट है, 2024 में आर्टेमिस थर्ड को चंद्रमा की दक्षिणी ध्रुव पर अंतरिक्ष यात्रियों के समेत उतारेगा। अगर नासा और चंद्रमा की बात की जाए तो संयुक्त राष्ट्र अमेरिका ने वर्ष 1961 की शुरुआत में लोगों को चंद्रमा पर पहुंचाने की शुरुआत कर दी थी। इसके बाद आठ साल बाद 20 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को niel armerstrong अपो, Apollo 11 mission के तहत चंद्रमा पर कदम रखने वाले पहले मानव बने थे। स्पेस exploration के उद्देश्य के अलावा नासा का चंद्रमा पर फिर से अमेरिकियों को भेजने का प्रयास अमेरिकन लीडरशिप का विस्तार करते हुए अंतरिक्ष में अमेरिकी नेतृत्व को प्रदर्शित करना और चंद्रमा पर एक रणनीतिक उपस्थिति स्थापित करना है। अगर चंद्रमा पर पहले रोवर के पहुंचने की बात की जाए तो उन्नीस सौ उनसठ में सोवियत संघ, जो आज रूस है, उनके मानव रहित Luna 1 और लूना 2 चंद्रमा पर पहुंचे थे। अमेरिका द्वारा Apollo 11 mission को चंद्रमा पर भेजने से पहले उसने 1961 और 1968 के दौरान robotic मिशन के तीन श्रेणियों को चंद्रमा पर भेजा था। इसके बाद ये सिलसिला जारी रहा। उन्नीस सौ उनहत्तर से 1972 के बीच में 12 अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री चंद्रमा की सतह पर पहुँचे थे। इसके बाद 1990 के दशक में robotic missions Clementine और Lunar Prospector की के साथ मून exploration फिर से रेज्यूम किया। फिर 2009 में नासा ने रोबोटिक लूनर मिशन की नई सीरीज़ की शुरुआत की। इसके तहत लूनर रिकन्सेंस ऑर्बिटर एलआरओ और lunar crater observation and sensing satellite L के प्रक्षेपण के साथ चंद्रमा की नई रोबोटिक श्रृंखला मिशन का शुभारंभ किया। अब आर्टेमिस की शुरुआत 2011 में नासा ने शुरू की। आर्टेमिस का फुल फॉर्म होता है एक्सेलरेशन, रिकनेक्शन, टर्बुलेंस और electrodynamics of the moon's interaction with the sun. और इसी मिशन के साथ अमेरिका के अलावा यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी, जापान, चीन और भारत ने चंद्रमा के बारे में जानकारी करने के लिए अपने मिशन भेजे हैं। इसरो ने भी हाल ही में भारत के तीसरे चंद्र मिशन चंद्रयान 3 की घोषणा की है, जिसमें एक लैंडर और एक रोवर शामिल होगा। तो ये थी पूरी जानकारी नासा द्वारा भेजे जाने वाले आर्टेमिस लूनर exploration programme के बारे में। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.